Hello student, welcome back to my channel study seven point zero. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं तन्यता किसे कहते हैं। और यह जो क्वेश्चन है स्टूडेंट, ये आपको टेंथ क्लास के लिए बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है। यह क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। तो तन्यता किसे कहते हैं, तो इस पर आज हम बात करने वाले हैं। तो यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इसका यदि आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि तन्यता किसे कहते हैं, तो इसका आंसर आपको लिखना है तन्यता क्या है। इसका उत्तर हो जाएगा धातुओं की तन्यता के गुणों के कारण ही इन्हें विभिन्न रूप देकर आवश्यकता की अनेक वस्तुएं बनाई जाती है। क्या बनाई जाती है? आवश्यकता की वस्तुएं बनाई जाती है। हम यहाँ से सम-, समझ लेते हैं। देखिए पूरा कि धातुएं की तन्यता के गुणों के कारण, धातुओं की जो तन्यता है उसका ऐसा गुण है जिसके कारण उन्हें हम विभिन्न रूपों में बना सकते हैं। क्या बना सकते हैं? उन्हें हम विभिन्न रूप में बना सकते हैं। यदि आपको लोहा दे दिया जाए तो उसको आप विभिन्न रूप में कैसे बनाइएगा? उसको पीट कर बनाइएगा, उसको गर्म करके बनाइएगा। तो तन्यता का मतलब होता है कि किसी भी धातु को पीट कर उन्हें एक पतली चादर के रूप में बनाना, या किसी भी धातु को पीटने पर जब वो फैलता है, मान जाइए मेरा यह धातु है, जब इस धातु को हम इस पर प्रहार करते हैं, किसी से पीट, किसी सामान से पीटते हैं, हथौड़ी से पीटते हैं, तो ये जो मेरा जो आकृति है यह आकृति एक बड़े पैमाने पे फैल गया। ठीक है, एक बड़े पैमाने पे फैल गया। ठीक है, तो इसी, इसे ही हम लोग तन्यता कहते हैं। क्या बोलते हैं? तन्यता कहते हैं। उदाहरण के लिए सिल्वर के पत्थर तबक को मिठाई के ऊपर सजाने में एल्युमिनियम के बारीक परत का उपयोग, खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने में कॉपर का उपयोग बिजली के तार बनाने में किया जाता है। अब यहाँ से हम लोग समझ लेते हैं स्टूडेंट, जब आप दुकान से मिठाई लेते हैं तो आप देखेंगे कि जो मिठाई है उसके ऊपर एक परत चढ़ी रहती है। उसके ऊपर क्या चढ़ी रहती है? इसके उसके ऊपर सिल्वर की एक परत चढ़ी रहती है। आप देखते हैं और जो है इस तरह से व्हाइट कलर में दिखाई देता है, इस तरह से जो व्हाइट है ऐसा दिखाई देता है। तो वह, वह स्टूडेंट वह सिल्वर की एक परत है। क्या है वह? सिल्वर की एक परत है जिसको बहुत ही बारीकी परत को, क्या है, सिल्वर की बारीकी परत को मिठाई के ऊपरी भागों में उसको लगाया गया है। कहाँ लगाया गया है? मिठाई की ऊपरी भागों में इसको लगाया गया है। तो यहाँ से आप तन्यता समझ, समझ ले गया क्या होगा। तन्यता का मतलब होता है किसी भी धातु का वह गुण जिसके कारण उसको विभिन्न रूप दिया जाता है। किस तरह से उसको पीट कर दिया जाता है या उसको वस्तु को गर्म करके खींच कर दिया जाता है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? उस गुण को क्या बोलते हैं? उसे ही हम लोग तन्यता कहते हैं। क्या बोलते हैं? तन्यता कहते हैं। क्लियर है?